देखिए कल जो 31 तारिक को नू में घटना हुई बहुत ही एक दुरुभागे पूर्ण घटना है इस घटना के होते ही जब हमको पता लगा तो हमने अपने पुलिस के सब उचादिखारियों को डिजी पी साब, एडिजी सीएडी, एडिजी पी लाइन ओडर और अन्य आसपास के जलों से भी पुलिस फोर्स को तुरंत वहां रवाना किया दो पैर दो बजे के आसपास की घटनाएं हैं घटना इस परकार हुई के वहाँ समाज की एक यात्रा जो हरवस निकलती थी उसका आयोजन किया दे रहा था और कुछ लोगों ने एक श्रेंट रच करके उस यात्रा पर आक्मन करना शुरू किया और आक्मन नकेवल यात्रा पर बलके पुलिस के उपर भी उन लोगों ने किया जिसके प्रणाम सुरूप यात्रा को भी भंग किया गया और बहुत से स्थानों पर आग जिनी के घटनाएं हुई गाड़ियां जला दी गई निश्य रूप से एक बड़े शरेंद्र का कहिने के इसा लगता है अब काफी मात्रा में मैं कह सकता हूँ के पुलिस ने और जो केंद्र सरकार की और से हमने निवेदन किया था वहां से जो केंद्रिय सुरक्षावल सोला कंपनीज वहां पहुँच चुकी है तीस कंपनीज हर्याना पुलिस की भी वहां पहुँची है इन सब ने नू में सिति को सामने किया है आसपास के जिलों में भी छुट-फूट घ्टनाय जो हुई थी चाहे वो पलवल की हैं, गुरुगराम की हैं अथा अफरिदाबाद की हैं उन सब पर काभू पाली आ गया है, सब जिलों में शांती स्थापत इस समय की गई है फिर भी एतियात के तौर पर वहां कर्फू लगाया गया है, कुजलों में 144 धारा भी लगाई गई है सारी नजर रखी जा रही है, जो लोग इस शडंतर में 9 से बाहर के भी शामिल हुए हैं उनको निश्रूप से पैचान करके उनके खिलाफ करवाई की जाएगी अभी तक सब मिलाकर 44 के असपास F.I.R. हुई है और 70 लोगों के खिलाफ अभी नामजदू को किया गया है, उनको रहासत में लिया गया है 96 बिन के बाद जो भी दोशी लोग होंगे, उनके खिलाफ सक्त करवाई की जाएगी किसी भी उपदरुई को बक्षा नहीं जायागा और जिन लोगों का नुकसान हुआ है, जानी नुकसान हो या माली नुकसान हो अभी तक जानकरी है कि पांच लोगों की मृत्यू हुई है जिसमें दो पुलिस के करमचारी हैं और तीन सिविलेन हैं इन सब को चाहे जानी नुकसान अथवा माली नुकसान है इन सब को मौज़ा जरूर दिया जायेगा और मैं अपील भी करता हूँ कि जहां जहां इस परकार की घटनाएं हुई है जनता के सब लोग शान्ती भाल करने के लिए आगे आए administration ने भी शान्ती कमेटी की जो एक meeting की है उसके अनुसार में आशा करता हूँ कि सब लोग शान्ती बनाने में और सयोगी होंगे और आगे कोई स्थिती न बिगड़े इस परकार का सुनिश्यत जरूर करेंगे